एक बात मैंने बेदन करना चाहता हूँ श्री कृष्ण जनब भूमी के लिए आप सभी ने देखा कि आयुद्या में राम मंदर का निर्माड हुआ है लेकिन कृष्ण भी भी प्रतिक्षा में है तमाम सादू समाज भक्त समाज धर्म परचारिक समाज यह आसा करती है कि मतुरा में भी भगवान सी कृष्ण का मंदर भविदिब निर्माड होना चाहिए पूर्व काल में औरंग जेव ने बहुत बड़ातिया चार हमारी सनातनी परंपरा पर किया है अब समय आ गया है कि हम एक साथ हो अगर हम सनातनी एक साथ हुए तो इसमें कोई संसाय नहीं कि हम अपने कृष्ण मंदर को बनाने में भी सफल हो पाएंगे इसमें कोई संसाय नहीं तो इसमें मुझे आपका सपोर्ट चाहिए आप सिर्फ इतना जितने भी सनातनी इसमें तमाम संत मात्मा धर्मा चारे हमारे साथ में हैं उनके मार्ग दर्शन में हम आगे बढ़ रहें उनके मार्ग दर्शन में आगे बढ़ेंगे उनकी कृपा से हम आगे बढ़ेंगे आप लोग जो ये टीवी पे नमबर चल रहा है, स्क्रीन पे जो नमबर चल रहा है इस नमबर पे मिस कॉल मार कर और इस फॉर्म को फिलिप करके आप भी कृष्ण वग्त होकर अगर सच्चे सनातनी ये जूटे सनातनी उसे मेरा कोई कहना देनी जो जूटे सनातनी मैं उनसे कुछ कह ही नहीं सकता जो धर्म में दोस निकालते हैं उनसे मैं कुछ नहीं कह सकता लेकिन अगर आप सच्छे सनातनी हो तो आप इस नमबर पे मिस कॉल मार कर इस फॉर्म को फिल करके इसको पूर्ण अतहा हमें ये बताएं कि मुझे एक करोड सनातनी चाहिए कृष्यन भूमी के लिए कितने एक करोड और एक करोड तब होंगे जो सुन रहे हैं इस वीडियो को जो सुन रहे हैं मेरी इन बातों को पहली बात तो आप इसमें आमारे साथ दें दूसरा जो आपका परिवार, गली, महला, गाउं, सहर जितने भी लोग हैं उन सब को इसकी जानकारी दें इन सब से चर्चा करें कि आज भी जामा मस्जिद की शीडियों में मेरे ठाकुर जी की छवी आगरा में गड़ी हुई है उसका केस आपका ये बालग लड़ रहा है आगरा में तो मैं आपके साथ की प्रतिक्षा में हूँ और जिस दिन मेरे साथ आपका हाथ आ गया आप विस्वास मानिए हम अपने कनहियां को भी मुक्त कराने में बहुत जल्द सफल होंगे इसमें कोई संसे नहीं है